हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम देखने वाले हैं कि Third-party और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि please subscribe my channel, bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और जो ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनको thank you so much. तो Third-party और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है? बॉटम ऑफ डेक है सक्सेस। तो गाइस आपके पर्सन की कोई भी साइन हो सकते हैं। 12 के 12 राशि मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। एरीज, लियो, सजिटेरियस भी दिखाई दे रहा है, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो भी दिखाई दे रहा है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी दिखाई दे रहा है, टॉरस और कैप्रिकॉर्न भी दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर 12 की 12 राशि हैं, आपके पर्सन के कोई भी साइन हो सकते हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन या आपकी जो है डेट ऑफ बर्थ में 8 मुझे बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। 8 हो सकता है, 2 हो सकती है, 9 हो सकती है, 6 हो सकती है। ठीक है, और 8 तो बहुत ही स्ट्रांग दिखाई दे रहा है, 4 हो सकती है। ठीक है, तो पहले तो आप मेरी व्यूवर्स के बारे में हम देख लेते हैं ताकि आप रेजोनेट कर पाएँ, क्योंकि आप कई मेरे व्यूवर्स ये कमेंट करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे पर्सन की एनर्जी है। ठीक है, तो यहाँ पर तो गाइज मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो हैं और आप कई जन्मों से साथ चले आ रही हैं। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपका जो है उनका रिश्ता कई जन्मों से है। ये आपके पार्टनर जो हैं आपके साथ कई जन्म तक रहे हैं, इनकी फैमिली भी और आप भी। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इसी वजह से ये लोग आपको मिले हैं और आप लोगों का सोल का कॉन्ट्रैक्ट है, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। आपके आसपास के जो लोग जो भी आपको मिले हैं वो आपके साथ पहले भी रहे हैं, ये आपकी सोल फैमिली है और इसी वजह से आपके साथ में इनके कर्मा बने हुए थे और ये तभी आपको मिले हैं।
मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये कुछ पिछले जन्मों के कुछ कर्म जो है बाकी थे, इसी वजह से आपसे मिले हैं। यहाँ पर ये बहुत ही कंजूसी दिखाते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो है स्टार्टिंग में तो बहुत ही अच्छे से टाइम स्पेंड करते थे, लेकिन उसके बाद की एनर्जी अगर मैं ज़्यादा डीप में जाऊंगी तो गाइज बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा मेन मेन बता देती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप गॉड के ऊपर ट्रस्ट करने वाले बंदे हैं और आप बहुत ही ज़्यादा जो है एक पीसफुल सोल है। और मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपका ऑरा जो है एंजेलिक ऑरा है, आपको देखकर कि आपके पर्सन अट्रैक्ट हुए थे, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। और मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि वो आपके साथ में हर पल खुश रहते थे, बहुत ही इंजॉय करते थे आपके साथ में, मोमेंट टू मोमेंट जीना उनको बहुत ही अच्छा लगता था, एडवेंचर करना उनको बहुत ही अच्छा लगता था, मैं ऐसा यहाँ पर देख पा रही हूँ, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि इनकी फैमिली का भी मैंने बताया कि आपके साथ में जो है कनेक्शन है, कार्मिक हैं ये, आपके कर्माज हैं, इनके साथ में सोल फैमिली के हैं आप। तो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि उन्होंने आपकी लाइफ में इंटरफेयर करना शुरू कर दिया, ऐसा मैं यहाँ पर देख रही हूँ। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपको समझ ही नहीं आया कि ये सब हमारे साथ में क्यों होने लग गया अचानक से। फिर आप लोगों के बीच में दूरियां बढ़ने लगी, लड़ाई झगड़े हुए, खूब जो है बहुत ज़्यादा कहा सुनी हुई आप लोगों के बीच में। आपको और आपके पर्सन को ये जो है एनर्जी सक्कर लगने लग गई ये रिलेशनशिप, ठीक है। आपको ऐसा लगता था और आपके पर्सन को ऐसा लगता था कि ये एक प्रॉब्लम है जो हमें झेलनी पड़ रही है, ऐसा भी आप सोचने लग गए थे, क्योंकि आए दिन छोटी छोटी बातों को लेकर के आर्ग्यूमेंट्स होते थे आप दोनों के बीच में। और फिर बहुत ही बर्डन लगने लग गया सब कुछ, आप एक दूसरे को जो है बोझ की तरह समझने लग गए, आपके पर्सन आपको बोझ समझते, आप उनको बोझ समझते, और इस तरह से सिचुएशन जो है बदलती चली गई। यहाँ पर फैमिली का इन्वॉल्वमेंट दिखाई दे रहा है मुझे कि फैमिली जो है उनकी वजह से, क्योंकि उनके पास में बहुत ही फाइनेंस है और वो बहुत ही कंजूसी दिखाती है, किसी को देना नहीं चाहते हैं। यहाँ पर मैं ऐसा भी देख पा रही हूँ कि उन्होंने आपके पर्सन को कंट्रोल करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे जो है आप लोगों के बीच में दूरियां बढ़ने लग गई और वो आपके पर्सन को जो है अपने कंट्रोल में करने के लिए उन्होंने काफ़ी दाव पेच लगा दिया, ऐसा मैं यहाँ देख रही हूँ। और आपको जो है वो टॉर्चर करने लगे उनके साथ मिल कर के, आपको ये सब कुछ जेल लगने लग गया। आप सोचते थे कि इस जेल से मैं कब बाहर निकलूं और आप सोचने पर मजबूर हो गए। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपका माइंड बहुत ज़्यादा जो है ओवर थिंक भी करने लग गया, बहुत ज़्यादा सोचने लग गए कि एक टाइम था जब हम दोनों ही बहुत ही प्यार से रहते थे और जैसे लाइफ चल रही थी स्मूथली हमारी वैसे चले जा रहे थे, हम बहुत ही सामान्य सा जीवन जी रहे थे, लेकिन खुश थे हम अपनी ज़िंदगी में, हमें कोई रुपए पैसे का लालच नहीं था, लेकिन हमारी फैमिली ने हमारे बीच में दरार पैदा कर दी, ऐसा आप सोच रहे हैं।
मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके आने के बाद में उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आया आपके पर्सन की लाइफ में। वो ये भी देखती है कि आपके आने से मेरी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई, क्योंकि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा जो है स्पिरिचुअल पर्सन हैं और बहुत पूजा पाठ में बिलीव करते हैं, और आपके पर्सन ऐसा नहीं करते होंगे तो आपके आने के बाद में उनके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिले, वो बहुत ज़्यादा बदल गई, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। कि मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके आने के बाद में उनको ये रियलाइज़ हो गया कि असल ज़िंदगी क्या होती है, लेकिन फिर भी उनको मजबूरी बस आपसे दूर होना पड़ा और आपको let go करना पड़ा, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। या फिर जो है ऑन ऑफ की सिचुएशन में भी आप रहे, लेकिन फैमिली जो है वो कहाँ बाज आने वाली थी। ये सिलसिला काफ़ी टाइम तक चलता रहा। किसी के लाइफ में तो यहाँ पर 17-18 साल भी लग रहे, किसी के लाइफ में 9 साल लग रहे, किसी के में 2 साल लग रहे हैं और किसी के में 8 साल भी लग रहे हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोग जो है सेपरेट हुए इतने साल हो गए हैं। होती होगी कभी कभी मुलाकात या कभी फ़ोन कॉल से बात, या फिर से जो है वो ब्लॉक कर देते होंगे, बात करते होंगे, फिर से ब्लॉक कर देते होंगे, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब जो ये फैमिली है इसमें इनका दम घुटने लग गया, क्योंकि मुझे कुछ ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन कहीं भी बंद कर रहना पसंद नहीं करते हैं, उनको खुला एनवायरनमेंट पसंद है, घूमना फिरना, एंजॉय करना, बस ज़्यादा बर्डन नहीं लेना, इस टाइप की एनर्जी मुझे आपके पर्सन की यहाँ पर दिखाई दे रही है। और मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि अभी उनकी साइकिल वहाँ पर कंप्लीट हो गई है, Third-party में उनकी साइकिल कंप्लीट हो गई है और इसी वजह से वो Third-party को let go करना चाहते हैं। देखिए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि 20 to 30% लोगों की साइकिल जो है कंप्लीट हुई है, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो अभी let go करना चाहते हैं। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो ऐसा कह रहे हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते, क्योंकि उन दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा हुआ है, Third-party और आपके पर्सन के बीच में लड़ाई झगड़ा हुआ है, जो फैमिली इन्वॉल्व है, और वो कहते हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं और फिर जो है हम आगे बढ़ेंगे, आप ही से तो हमारा संसार है, आप ही तो हैं हमारे जीवन का जो है सुख दुख का ख्याल रखने वाले, आपके लिए तो हम सब कुछ करने हैं, क्योंकि यहाँ पर we are the world है। और वो कह रहे हैं कि तुम इतना क्यों गुस्से में आ जाते हो, और आपके पर्सन का वहाँ पर दम घुटने लग गया है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उनको वहाँ पर लग रहा है कि जैसे बांध कर रखा जाता है, मुझे तो खुला नहीं छोड़ा जाता है, मैं एडवेंचर करना चाहता हूँ, मैं खुश रहना चाहता हूँ, मैं अपने पार्टनर के साथ इंजॉय करना चाहता हूँ। कहीं ना कहीं उनको वही पल याद आ रहे हैं जो आपके साथ उन्होंने कभी बिताए थे। मुझे यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है गाइस कि वो अभी जो है let go करने की सोच रहे हैं, पूरे तैयार हो गए हैं, क्योंकि वो कभी कुछ अपने पेरेंट्स से मांगते होंगे तो वो कंजूसी दिखाते हैं, क्योंकि उनके पेरेंट्स के पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, लेकिन वो बहुत ही कंजूस हैं। उनके पास गाड़ी, बंगला, मकान सब कुछ है, ठीक है, यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन वो बहुत ही कंजूस किस्म के इंसान हैं। उनके फादर हो सकते हैं, आपके पर्सन के फादर हो सकते हैं या मदर हो सकती है, बहुत ही कंजूस हैं।
जो किसी को एक कौड़ी देकर खुश नहीं है। आपके पर्सन के पैसे भी उन्होंने लूट लिए हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। या हो सकता है कि वो जो है उनको लालच दिया हो। कुछ केसेस में ऐसा भी दिखाई देता है कि हम आपको बहुत कुछ देंगे और बहुत साल हो गए हैं लेकिन लटका कर रख रखा है, वेटिंग मोड पर रख रखा है कि देंगे ना देंगे ना, और फिर पोस्टपोन कर देते हैं चीज़ों को, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है गाइस कि आप काफ़ी परेशान हो रहे हैं, आपके साथ में भी लड़ाई झगड़ा करवाया है, आप बहुत खुश रहते थे लेकिन अचानक से आपकी लाइफ में जैसे दुखों का पहाड़ टूट गए हो, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और गाइस मैं ये भी देख पा रही हूँ कि वहाँ पर साइकिल कंप्लीट हो गई है। मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि स्पिरिट गाइड्स आपको मदद कर रहे हैं, आपके पर्सन को मदद कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग जो है सोलमेट हैं, इसी वजह से जो है आप लोगों को हेल्प की जा रही है। और आपके पर्सन की वहाँ पर साइकिल कंप्लीट हो गई है, तो आपके पर्सन जो है आपके साथ आना चाहते हैं, करेज के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और अभी Third-party और उनके बीच में मुझे तो नहीं लगता कि अभी कुछ उनके बीच में बचा होगा, कुछ चल रहा होगा, क्योंकि वो वहाँ से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और उनको छोड़ करके आना चाहते हैं। यहाँ पर देखिए कंप्लीशन का है, let go का है और ये खाली जो नथिंगनेस का, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि let go करने के बाद अब क्या बचा है, कुछ नहीं बचा है, देखिए, ठीक है, ये देखिए अब साइकिल कंप्लीट हो गई है। अब उनकी ज़िंदगी में अभी Third-party और नहीं वो झेल सकते हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। और जिनके पार्टनर अदर पर्सन के साथ फंसे हुए थे वहाँ पर भी मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो ऊब गए हैं वहाँ पर भी। और वो जो है Third-party जो अदर पर्सन है वो कहना चाहती है कि प्लीज़ कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे, प्लीज़, उनके बीच में आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, लड़ाई झगड़े हुए हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और वो फाइनेंस को लेकर के हुए हैं कि आपके पर्सन के पास बहुत फाइनेंस था और उन्होंने जो है हड़प लिया, लेकिन उनके बीच में इसी वजह से हुए हैं कि इतना फाइनेंस था मेरा, कहाँ है वो, और वो उनको सही से रिप्लाई नहीं देते हैं, उनको पागल बना रहे हैं। इसी वजह से आपके पर्सन जो हैं वो उनसे उखड़े उखड़े रहने लग गए हैं। और अभी वो कह रहे हैं कि बस अब और नहीं चल सकता है, अभी मुझे आगे बढ़ना अपने जीवन में, तुम तो मुझे ऐसे लूट के खा जाओगे, ऐसा सोच रहे हैं। और वो वहाँ से निकलना चाहते हैं, उड़ना चाहते हैं, एक पक्षी की तरह उड़ना चाहते हैं, उड़ान भरना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो अभी उस सिचुएशन में और फंसे नहीं रहना चाहते हैं। अब क्यों नहीं रहना चाहते हैं, तो क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्स जो है सपोर्ट कर रहा है, यूनिवर्स उनको जो है गाइड कर रहा है कि अभी यहाँ से बाहर निकलिए, अभी आपके यहाँ पर कर्मा नहीं है, आप अपने पार्टनर की तरफ जाइए। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन को रियलाइज़ होने लगा है और वो इस साइकिल को कंप्लीट करके आगे बढ़ना चाहते हैं। यहाँ पर दो दो साइकिल के कार्ड हैं, दोनों ही पोजीशन में मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि उनकी साइकिल कंप्लीट हो गई है। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि वो अभी आपके साथ में आना चाहते हैं, आपके साथ एक नई शुरुआत करने की सोच रहे हैं, ठीक है। तो वो सक्सेस पाना चाहते हैं अभी इस रिलेशनशिप में, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, क्योंकि वो आपके साथ बहुत ही पेशेंस के साथ चलना चाहते हैं, बहुत ही पेशेंस के साथ में, और एक नए विजन से अपनी लाइफ को शुरू करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर साइकिल कंप्लीट हो गई है। इसी वजह से जो है ये नए सिरे से अपनी ज़िंदगी को शुरू करना चाहते हैं। Third-party को टाटा बाय बाय करके वो अभी एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसी के जस्ट नीचे है the fool का कार्ड है, ठीक है। क्योंकि वो काफ़ी टाइम से इन चीज़ों को देख रहे थे कि मैं कब बाहर निकलूँ, कब बाहर निकलूँ। ये इंद्रधनुष उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा था, जिसमें सातों रंग होते हैं, तो ज़िंदगी के सातों रंग उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे थे और इसी वजह से वो अपनी एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और नई विजन से अपनी लाइफ को शुरू करना चाहते हैं जिसमें सक्सेस उनको मिलेगी, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है और वो Third-party को टाटा बाय बाय करके आगे बढ़ना चाहते हैं। तो गाइज आपके पर्सन की तरफ से मैं आपके लिए कुछ मैसेज देखना चाहती हूँ कि आपके पर्सन जो है आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, ठीक है। आपके पर्सन कह रहे हैं कि मैं गिव अप नहीं करने वाला, अभी अभी मैं आगे बढ़ूंगा, ठीक है। और ये भी कह रहे हैं कि अभी मैं आ जाऊं तो मुझे जाने मत देना, प्लीज़ मुझे पकड़ कर रखना। वो आपके साथ ही अच्छा फील करते हैं, ऐसा भी वो कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं आपके लिए यहाँ पर हूँ, ठीक है, आपके लिए ही मैं यहाँ पर आया हूँ, ऐसा कह रहे हैं, ठीक है। आपके साथ में उनको अपना घर अपना लगता है, ठीक है, ऐसा कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं आपके बाजुओं में सोना चाहता हूँ, आपके बाजुओं में जागना चाहता हूँ, ठीक है। वो कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि आप मुझे बहुत प्यार करते हैं, ऐसा वो कह रहे हैं, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि अभी मुझे फिर से मत जाने देना। You are the one in my dream, आप उनके सपने में आते हैं, केवल आप ही हैं जो उनके सपने में आते हैं और किसी को वो अपने सपने में नहीं देखते हैं, ऐसा वो आपको रियलाइज़ करवा रहे हैं कि मैं आप ही को चाहता हूँ, ठीक है। चलिए डिवाइन की तरफ से कुछ मैसेज देख लेती हैं आप मेरे व्यूअर्स के लिए। चलिए यूनिवर्स की तरफ से कुछ मैसेज देख लेते हैं आपके लिए। देखिए, आपको पास्ट को पकड़ कर नहीं बैठना है, यानी कि पास्ट को बार बार गाना नहीं है, नहीं तो फिर आपकी लाइफ बेटर नहीं होगी। यहाँ पर आपको कंफर्ट जोन को छोड़ना है और फिर आगे बढ़ना है ज़िंदगी में, ठीक है, कुछ करना है। एडजस्टमेंट are required, आप लोगों के बीच में एडजस्टमेंट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आपकी ज़िंदगी बेटर होगी, ठीक है। तो आपके पर्सन जो आ रहे हैं उनके साथ में आप एडजस्टमेंट करिए, ठीक है, और आगे बढ़िए, अपनी लाइफ को बेटर बनाइए। ये थी आपकी reading. I hope guys reading आपको रेजोनेट हुई, रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, till next video, take care, bye bye.